नमस्कार दोस्तों, मैं Hemendra कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel ultimate Lakshya पे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि मैं आप लोगों को हिस्ट्री पढ़ा रहा हूं, तो आज ये हमारा हिस्ट्री का जो है दसवां पार्ट है। पिछले में हम लोग ने यवन राज में के बारे में पढ़ा था, तो हम लोग जब स्टार्ट करेंगे तो पहले वहाँ के बारे में कुछ क्वेश्चन वोश्चन पढ़ेंगे उसके बारे में, फिर उसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे संगम युग युग फिर उसके बाद पढ़ेंगे गुप्ता एम्पायर के बारे में, यानी गुप्त राजवंश के बारे में। तो दोस्तों, ये अभी तो पता है कि ये Ancient History का जो है हमारा ये पार्ट चल रहा है और ये दसवां पार्ट है उसका। दोस्तों, अभी तक आपने यदि हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें, ताकि जो भी हम लोग वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और आप लोग वो वीडियो तुरंत ले सके, पा सके। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला। तो आज का जो पहला हम लोग स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। जो क्वेश्चन है हमारा वो पहले यवन राज से होगा, तो यवन साम्राज्य से होगा। तो यवन साम्राज्य का पहला क्वेश्चन क्या है कि क्षत्रप का क्या मतलब होता है। तो क्षत्रप का मतलब जो होता है प्रांतों के राज्यपाल, राजाओं के राजा का मंत्री, राजाओं के राजा का सैन्य सर्जेंट जिसको बोलते हैं। तो उपरोक्त सभी ये जो आंसर होगा इसका क्या होगा, प्रांतों के राज्यपाल आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस क्षत्रप ने देवी लक्ष्मी और तीन हाथियों जैसी छवि के सिक्के को उत्कीर्ण किया था? तो उसका उत्तर हो जाएगा सी, मथुरा के क्षत्रप ने। प्राचीन भारत की क्षत्रप प्रणाली का उद्भव कहाँ हुआ था? तो इसका उत्तर हो जाएगा ईरानी में, मतलब बी आंसर हो जाएगा ईरान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शक शासकों ने खुद को राजाओं के राजा के रूप में क्यों बुलाया? तो उसका आंसर हो जाएगा क्योंकि वे सैन्य गवर्नरों और क्षत्रप क्षत्रपों की मदद से शासन कर शासन करते थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसने महादंपति का उपाधि धारण करके शासन किया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा क्या, पटिका कुसुलाकरु। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सौराष्ट्र पर शासन करने वाले पहले ज्ञात क्षत्रप कौन थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा क्या, भूमाका। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस क्षत्रप ने शेर की उपाधि धारण की थी, शेर की उपाधि के प्रतीक के रूप में सिक्के पर उत्कीर्ण किया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा पश्चिम भारत के क्षत्रप। नेक्स्ट है क्या, सत्राप या क्षत्रप प्रणाली का प्रयोग भारत में किसके द्वारा किया गया था? तो उत्तर डी हो जाएगा, किसके द्वारा, शक के द्वारा। ठीक है, हम लोग आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस क्षत्रप ने सातवाहन राजवंश के सतकर्मी को हराया जिसकी वजह से उसका कद शक का शासकों में बढ़ गया था? तो उसका नाम क्या था? तो बी रुद्रमा रुद्रमा दमन। तो बी आंसर हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस यूनानी लेखक ने यवन जातक को यूनानी से संस्कृत भाषा में अनुवाद किया था जो भारतीय ज्योतिष को भी प्रभावित करता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा क्या, यावानेश्वर, जो ऑप्शन ए में है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कुछ वन लाइनर क्वेश्चन भी है तो उसको हम लोग देख लेते हैं कि भारत में सबसे बाद में आने वाले विदेशी आक्रमणकारी कौन थे? तो कुषाण थे। कुषाण चीन के किस जाति से संबंधित थे? तो यूची व तोखरी। भारत में कुषाण वंश का संस्थापक कौन था? तो कुजुल कडफिसेस।
आगे बढ़ते हैं, कुषाण वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक का क्या नाम था? तो कनिष्क। कुषाणों की राजधानी कहाँ थी? तो पुरुषपुर यानी पेशावर। पेशावर कहाँ है आपको पता ही है, वो पाकिस्तान में है। आगे बढ़ते हैं, कुषाणों की दूसरी राजधानी कहाँ थी? मथुरा। फिर आगे बढ़ते हैं, शक संवत किसके द्वारा चला गया था? तो कनिष्क के द्वारा चला गया था। कनिष्क ने राजसत्ता कब संभाला? तो अठहत्तर ईसा ईसा में, ईस्वी में। आगे बढ़ते हैं, कनिष्क अपना साम्राज्य कहाँ से कहाँ तक फैलाया? तो मध्य एशिया से सारनाथ तक। फिर आगे बढ़ते हैं कि कनिष्क किस धर्म का अनुयायी था? तो बौद्ध धर्म का था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, कनिष्क के शासन काल में कौन कौन कौनवा जो संगति कुंडल में वन में हुई थी? तो वो चौथी थी। कनिष्क किस प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान की अध्यक्षता में चौथी संगति हुई थी? तो वसुमित्र के। कनिष्क के बाद कनिष्क बौद्ध धर्म के किस संप्रदाय का अनुयायी था? तो महायान संप्रदाय का। कनिष्क का शासन काल कब से कब तक था? तो अठहत्तर से 102 ईस्वी तक। कनिष्क के दरबार का महान आयुर्वेद चिकित्सक का नाम क्या था? तो चरक। चरक ने किसकी रचना की थी? चरक संहिता के। बुद्ध चरित किसकी रचना है? तो अश्वघोष की। सूल सूत्रा लंकार ने किसकी रचना की, रचना किसने की थी? तो अश्वघोष ने। महाभिशाप सूत्र की रचना किसने की थी? तो वसुमित्र ने। बौद्ध धर्म का विश्वकोश किसे कहा जाता है? तो महाभिशाप सूत्र को। भारत का आइंस्टीन किसे बोला जाता है? तो नागार्जुन को बोला जाता है। नागार्जुन ने किस प्रसिद्ध पुस्तक की रचना की थी? तो माध्यमिक सूत्र की। माध्यमिक सूत्र के इस पुस्तक में किस सिद्धांत का उल्लेख मिलता है? तो सापेक्षता का सिद्धांत का उल्लेख मिलता है। कनिष्क की मृत्यु कब हुई थी? तो 102 ईस्वी में। कुषाण वंश का अंतिम शासक कौन था? तो वासुदेव था। उसके बाद क्या है, द्वितीय अशोक की संज्ञा किस शासक को प्राप्त हुई थी? तो कनिष्क को प्राप्त हुई थी। गांधार शैली और मथुरा शैली का विकास किसके शासनकाल में हुआ था? तो कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। कनिष्क के दरबार का महान राजनीतिज्ञ का नाम क्या था? तो वो क्या नाम था उसका? मधु मधर। उसके आगे बढ़ते हैं, कनिष्कपुर और सिरमुख नगरों की स्थापना किसके शासनकाल में हुई थी? तो कनिष्क के शासनकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है और आखिरी क्वेश्चन है, क्या है? रेशम मार्ग पर नियंत्रण करने नियंत्रण करने वाला शासकों में सर्वप्रथम कौन था? तो कुषाण था। ठीक है, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, जो कि हमारा आज से आज का चैप्टर होगा। तो आज का जो हम लोग स्टार्ट करेंगे वो किसके हिसाब से क्या स्टार्ट करेंगे? तो संगम युग के बारे में स्टार्ट करेंगे हम लोग। तो संगम युग, संगम युग क्या है? यह युग दक्षिणी भारत में सब पहले शताब्दी से दूसरी शताब्दी के बीच में अवधि में था। संगम काल दक्षिण भारत कृष्णा एवं तुंगभद्रा नदी के दक्षिण में स्थित था के प्राचीन इतिहास का एक का, कालखंड है। यह कालखंड ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी से लेकर चौथी शताब्दी तक पसरा हुआ है। यह नाम संगम साहित्य के नाम पर पड़ा था। संगम साहित्य द्रविड़ साहित्य के शुरुआती नमूने थे। संगम का लोकाप्पियम नामक एक ग्रंथ उपलब्ध है जो तमिल व्याकरण ग्रंथ है। प्राचीन दक्षिण भारत में आयोजित तीन संगम थे जिन्हें लोकप्रिय से मुंचम मुच्चगम कहा जाता है। इन संगमों का विकास मदुरई के पांड्या राजाओं के शाही संरक्षण के तहत हुआ।
संगम युग के दौरान 600 ईस्वी पूर्व से 300 ईस्वी पूर्व के बीच अवधि तमिल में पांड्य, चोल और चेर के तीन तमिल शासकों और कुछ स्वतंत्र सरदारों वेलीर का शासन था। इन राज्यों के समक्ष मुख्य स्रोत के संगम अवधि के अवधि के साहित्यिक संदर्भ में रेखांकित है। तो हम लोग तो अभी पढ़ लिए ये शासक शासक थे। अब हम लोग इस शासक के बारे में थोड़ा सा विस्तृत रूप से जानकारी लेंगे, लेकिन उसके पहले संगम युग के बारे में थोड़ा सा और कुछ जानकारी लेंगे। तो वो क्या है कि संगम काल के कुछ प्रमुख नहर थे, नगर थे। तो उसमें कौन कौन थे? उदय उदयपुर यह चोलों की राजधानी थी और सूती कपड़ों का बड़ा केंद्र था। फुहार यह प्रसिद्ध बंदरगाह चोलों की समुद्र तटीय राजधानी थी। मदुरै यह पांड्य साम्राज्य की राजधानी थी। कोरकाई यह पांड्यों की समुद्र तटीय राजधानी थी। वंजी या करैयूर यह चेर साम्राज्य की राजधानी थी। मुशीरी या मुजिरिस यह चेरकालीन बंदरगाह था। अब उसके सम, समकालीन कुछ शब्दावली, प्रमुख शब्दावली है, उसके बारे में पढ़ लेते हैं। तो वो लोग किसके किसकी सबसे क्या क्या यूज करते थे। तो माँ या वेल्ली का यूज होता था, वो लोग क्या करते थे, भूमि की माप के लिए करते थे। इराई का मतलब वो लोग करते थे क्या कि भूमि कर के बारे में। उसके बाद इरादू मतलब जबरन वसूला जाने वाला कर को इरादू बोला जाता था। उलगू या सुगम जिसे बोलते हैं वो चुंगी या वह सीमा शुल्क था। और कुडमय पादु इसका मतलब क्या था, ये राजाओं को दिया जाने वाला कर था। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो चेर राजवंश शासक जो थे इसके कौन कौन थे मुख्य शासक, तो थे उदयन जेल, उदयन जेरल, नेज ने, नेदु जिन, जिरल, अदान, सेन गुटवन, लाल चेर इसे बोला जाता था, सेय्य जो कि था वो चेर वंश का शासक था। अब आगे बढ़ते हैं कि चेर राजवंश का आधुनिक केरल के मुख्य भाग्यों में शासन रहा है। उस समय चेर की राजधानी क्या थी, वंची थी। और चेर राजवंश का प्रतीक क्या था, धनुष और तीर था। इस अवधि में तोड़ी और मुसीरी प्रमुख प्रमुख बंदरगाह थे। सेंगुत्वम जो था संगम काल में चेर का शासक था। क्या था सेंगुत्वम? संगम काल में चेर का शासक था। सेंगुत्वम की उपलब्धियां को महाकाव्य शिल्पदिकारम में दर्ज किया गया है। उन्होंने हिमालय के लिए एक अभियान किया जिसके दौरान कोई उत्तरी भारतीय शासकों को, कई उत्तरी भारतीय शासकों को उन्होंने हराया था। सेंगुट्टुवम जो है, जिसे सेंगुत्वम भी कहते हैं, ने पट्टिनी पंथ या कन्निनी की आदर्श पत्नी के रूप में पूजा करने की शुरुआत तमिलनाडु में की। यह दक्षिणी भारत के से चीन में एक राजदूत भेजने वाले पहले शासक बन गए थे। ठीक है, तो ये थे चेर राजवंश। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं चोल शासक के बारे में। तो चोल राजवंश जो था यह था क्या, इसके शासक थे कौन, एलारा और करिकाल। संगम काल में चोल साम्राज्य चोल साम्राज्य तिरुचि जिले से दक्षिण आंध्र प्रदेश तक फैला हुआ था। प्रारंभ में चोलों की राजधानी उदयपुर तिरुचिपल्ली के पास थी। बाद में करिकाल ने कावेरी पत्तनम या पुहार नगर की स्थापना कर उसे अपनी राजधानी बनाया।
इसका प्रतीक चिन्ह बाघ था। चोलों के पास एक कुशल नौसेना भी थी। ठीक, उसके बाद राजा कारिकेल कला जो था वो चोल वंश के एक प्रमुख शासक, प्रमुख राजा या शासक बोल सकते थे। कडियालूर उरुतिरंगा द्वारा लिखित पट्टिनपलई में उन्होंने अपने जीवन और सैन्य अधिग्रहण को दर्शाया है। विभिन्न संगम कविताओं ने वेन्नी के युद्ध की व्याख्या की है, जहां उन्होंने चेर, पांड्य और राजवंश तथा अन्य गठबंधनों को हराया है। ठीक है, वहीपा परन लड़ाई इनमें से एक महत्वपूर्ण लड़ाई थी जो करिकाल द्वारा लड़ी गई थी। उन्होंने अपने शासन के दौरान व्यापार और वाणिज्य क्षेत्र को संपन्न किया। उन्होंने जंगल से प्राप्त भूमि के लिए कावेरी नदी पर सिंचाई के टैंक के द्वारा खेती के लिए पानी उपलब्ध कराया। इसके अतिरिक्त कावेरी नदी पर 160 किमी लंबा बांध भी किसने बनवाया? तो चोल राजवंश ने बनाया, बनवाया था। मतलब किसने बनाया था? कारिकेला ने बनाया था। आगे बढ़ते हम लोग पांड्य राजवंश। पांड्य राजवंश के जो महत्वपूर्ण शासक थे वो कौन थे? नेडियोन और नेडुजेलियन। पांड्यों ने मदुरई से शासन किया। उनका राज्य भारतीय प्रायद्वीप के सुदूर दक्षिण और दक्षिण पूर्व भाग में था। कोरकई इनकी प्रारंभिक राजधानी थी जो बंगाल की खाड़ी के साथ थम्पर रानी के संगम के पास स्थित थी। पांड्य वंश का प्रतीक चिन्ह मछली थी। पांड्य पांड्यों ने तमिल संगमों का संरक्षण किया और संगम कविता के संकलन की सुविधा प्रदान की। पांड्यों ने एक नियमित सेनाएं बनाए रखी। संगम साहित्य के अनुसार पांड्य राज्य धनी और समृद्ध था। पांड्यों का पहला उल्लेख मेगास्थनीज ने किया। मेगास्थनीज जैसे हम लोग बताया था कि मेगास्थनीज ने एक अच्छी बुक की रचना की थी जिसका नाम क्या था? तो इंडिका था। इन्होंने इस राज्य को मोतियों के लिए प्रसिद्ध बताया था। इस राज्य में ब्राह्मणों का काफी प्रभाव था तथा ईसा के शुरुआती शताब्दी में पांड्य राजा वैदिक यज्ञ करते थे। कालभ्रष्ट नामक जनजाति के आक्रमण के साथ उनकी शक्ति का क्षय हुआ। तो ये थे पांड्य वंश। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे जो गुप्ता एम्पायर के बारे में पढ़ेंगे। तो अब यह है गुप्त राजवंश। गुप्त राजवंश क्या था? तो गुप्त राजवंश की नींव रखने वाला शासक था श्रीगुप्त। श्रीगुप्त ने ही 275 ईस्वी में गुप्त वंश की स्थापना की। मौर्य काल के बाद गुप्त काल को भी भारतीय इतिहास का स्वर्णिम युग माना जाता है। गुप्त वंश की जानकारी वायु पुराण से प्राप्त होती है। गुप्त गुप्त काल की राजकीय भाषा संस्कृत थी। ये भी माना जाता है कि दशमलव प्रणाली की शुरुआत भी गुप्त काल में हुई थी और मंदिरों का निर्माण कार्य भी गुप्त काल में ही शुरू हुआ था। यह भी माना जाता है कि बाल विवाह की प्रथा संभवतः गुप्त काल से ही प्रारंभ हुई थी। गुप्तकालीन स्वर्ण मुद्रा को दिनार कहा जाता है। गुप्त काल के सर्वाधिक सिक्के सोने के बनाए बनाए जाते थे। पंचतंत्र की रचना भी गुप्त काल में ही हुई थी। तो आप लोगों को पता है कि पंचतंत्र जो है उसकी रचना किसने की थी? तो विष्णु शर्मा ने की थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। गुप्त साम्राज्यों में ब्राह्मणों को कर सहित कृषि भूमि दी जाती थी, जबकि अन्य लोगों को उनकी उपज का छठा भाग भूमि स्वरूप राज, भूमि राज स्वरूप के रूप में देना होता था। गुप्त राजवंश ने अपने साम्राज्यवाद के कारण प्रसिद्ध था। महान खगोल विज्ञानी और गणितज्ञ आर्यभट्ट और वहा वराहमिहिर का संबंध गुप्त काल से ही था। वराहमिहिर ने ही खगोल विज्ञान के भारतीय महाग्रंथ पंच सिद्धांतिका की रचना की थी। आयुर्विज्ञान संबंधित रचना करने वाले रचनाकार सुश्रुत का संबंध भी गुप्त काल के, के ही से ही था। अब हम लोग पढ़ते हैं कि गुप्त साल गुप्त काल में जो है कौन कौन राजा थे और कौन कौन महान राजा थे उनके बारे में। तो इसमें से जो महान राजा थे उनका नाम था क्या? श्रीगुप्त, जिनका शासनकाल 240 से 280 ईस्वी है। घटोत्कच गुप्त या घटोत्कच, उनका था 280 से 319। चंद्रगुप्त प्रथम, जिनका था 319 से 335 ईसा पूर्व। समुद्रगुप्त, जिनका था 335 से 375 ईस्वी। फिर आते हैं रामगुप्त। रामगुप्त सिर्फ 375 तक ही शासन करते हैं, क्योंकि उसके बाद चंद्रगुप्त ने उनका शासन को, उनके राजगद्दी को हथिया लिया था चंद्रगुप्त द्वितीय ने। फिर चंद्रगुप्त द्वितीय आते हैं जो 375 से 414 ईस्वी तक शासन किया। फिर कुमारगुप्त महेंद्रादित्य जिसको बोलते हैं, उसका था तीन चार सौ पंद्रह से चार सौ चौवन ईस्वी तक। फिर आते हैं स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त का शासन था 455 से चार सौ छियासठ गुप्त। तो हम लोग धीरे थोड़े थोड़े करके इनके बारे में पढ़ेंगे जो सब महान शासक थे इस वंश के। तो पहले आते हैं श्रीगुप्त, जिसका शासनकाल था 240 ईस्वी से 280 ईस्वी पूर्व। श्रीगुप्त शासनकाल गुप्त साम्राज्य का संस्थापक था। श्रीगुप्त जो था वो कौन था? गुप्त साम्राज्य का संस्थापक था। श्रीगुप्त के बाद उसका पुत्र घटोत्कच गुप्त, जिसको हम लोग घटोत्कच का भी नाम से जानते हैं, शासक बना। इस वंश का प्रथम प्रतापी राजा चंद्रगुप्त प्रथम था, जिसने एक विशाल साम्राज्य की स्थापना की। चंद्रगुप्त ने लिच्छवी वंश की राजकुमारी कुमारी दे, कुमार देवी से विवाह किया, जिससे उसे वैशाली वैशाली दहेज में प्राप्त हुआ। गुप्त में सबसे पहले रजत सिक्के चंद्रगुप्त के द्वारा चलाए गए। श्रीगुप्त को प्रभावती गुप्ता के पूना ताम्र फलक में अधिराज और उसके प्रपौत्र समुद्रगुप्त को प्रयाग प्रशस्ति में महाराजा कहा गया है। विद्वानों ने उसका समय प्राय 260 से 300 ईस्वी के बीच में बताया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो श्रीगुप्त के बाद आता है घटोत्कच गुप्त। इसका शासनकाल था 280 ईस्वी से 319 ईस्वी तक। तो दो घटोत्कच गुप्त जो था वह गुप्त वंश का दूसरा राजा था और उस वंश के प्रथम शासक श्रीगुप्त का पुत्र था। स्वयं को वह केवल महाराज अर्थात संपन्न मात्र बोलता था, किंतु उसका पुत्र चंद्रगुप्त प्रथम वंश का प्रथम सम्राट हुआ। घटोत्कच गुप्त, जिसका जो शासनकाल था तीन सौ तीन सौ उन्नीस ईस्वी तक, गुप्त काल में श्रीगुप्त के पुत्र और उसका उत्तराधिकारी था। लगभग 280 ईस्वी में गुट श्रीगुप्त ने घटोत्कच को अपना उत्तराधिकारी बनाया था। घटोत्कच तत्सामयिक शक साम्राज्य का सेनापति था। घटोत्कच के काल की कुछ मुद्राएँ ऐसी मिली है जिन पर श्री घटोत्कच गुप्त का या केवल घट लिखा हुआ है। मधुमती नामक क्षत्रिय कन्या से घटोत्कच का पाणिग्रहण यानी विवाह हुआ था। लिच्छवी देवों ने लिच्छवियों ने घटोत्कच को शरण दी थी, साथ ही उसके पुत्र चंद्रगुप्त प्रथम के साथ अपनी पुत्री कुमार देवी से विवाह कर दिया था। महाराज घटोत्कच ने लगभग 319 ईस्वी तक शासन किया। इस राजा को पहला शासक माना जाता है। घटोत्कच का साम्राज्य मगध के आसपास में स्थित है, क्योंकि इसे पहले कुषाणों का शासन था, इसमें पहले कुषाणों का शासन था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो आगे है हमारा चंद्रगुप्त प्रथम। सन 320 ईस्वी में चंद्रगुप्त प्रथम अपने पिता घटोत्कच के बाद राजा बना। चंद्रगुप्त वंश गुप्त वंशावली में पहला स्वतंत्र शासक बना। इसने महाराजा महाराजा धीराज की उपाधि धारण की। बाद में लिच्छवी को अपने साम्राज्य में सम्मिलित कर लिया। इसका शासन 320 से 335 ईस्वी तक चला। चंद्रगुप्त प्रथम गुप्त वंश के तृतीय किंतु प्रथम स्वतंत्र एवं शक्तिशाली नरेश था। साधारणतया विद्वान उनके राज्यरोहण की तिथि 319 से 320 ईस्वी निश्चित करते हैं। कुछ लोग ऐसा भी मानते हैं कि उन्होंने अपनी तिथि से आरंभ होने वाली गुप्त संवत की स्थापना की। तो गुप्त संवत की स्थापना किसने की थी? तो चंद्रगुप्त प्रथम ने की थी। गुप्तों का आधिपत्य आरंभ में दक्षिण बिहार तथा उत्तर पश्चिम बंगाल पर था। प्रथम चंद्रगुप्त ने साम्राज्य का विस्तार किया। चंद्रगुप्त प्रथम ने लिच्छवी कुमार देवी से विवाह किया। चंद्रगुप्त प्रथम ने समुद्रगुप्त को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया और संभवतः 380 ईस्वी के लगभग उनके सुदीर्घ शासन का अंत हुआ। चंद्रगुप्त प्रथम ने कौशाम्बी तथा कौशल के महाराजाओं को जीतकर अपने राज्य में मिलाया तथा साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र में स्थापित कर दी। तो ये थे चंद्रगुप्त प्रथम। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो जो आगे थे राजा वो थे समुद्रगुप्त। चंद्रगुप्त के बाद 335 ईस्वी में उन, उनका तथा कुमार देवी का पुत्र समुद्रगुप्त राजगद्दी पर बैठा। संपूर्ण प्राचीन भारत में इतिहास में महानतम शासकों के रूप में यह नामित किया जाता है। इन्हें पर क्रमांक कहा गया है। चंद्रगुप्त का शासनकाल, सॉरी, समुद्रगुप्त का शासनकाल राजनीतिक एवं सांस्कृतिक दृष्टि से गुप्त साम्राज्य के उत्कर्ष का काल माना जाता है। इस साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्रा थी। समुद्रगुप्त ने महाराजा महाराजा धीराज की उपाधि धारण की। समुद्रगुप्त एक अच्छा राजा होने के अतिरिक्त एक अच्छा कवि तथा संगीतज्ञ भी था। और आप लोगों को पता है कि समुद्रगुप्त को जो है उसे भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है। उसे कला मर्मज्ञ भी माना जाता है। उसका देहांत 300 ईस्वी में हुआ। उसके बाद उसका पुत्र चंद्रगुप्त द्वितीय राजा बना। यह उच्च कोटि का विद्वान था, विद्या का उदार संरक्षक था। उसे कविराज भी कहा जाता था। वह महान संगीतज्ञ था जिसने वीणा वादन जिसे वीणा वादन का शौक था। इसने प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान वसु बंधु को अपना मंत्री नियुक्त किया था। समुद्रगुप्त का राज साम्राज्य, समुद्रगुप्त ने विशाल साम्राज्य का निर्माण किया जो उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में विंध्य पर्वत तक तथा पूर्व में बंगाल की खाड़ी से पश्चिम में पूर्वी मालवा तक विस्तृत था। तो ये था समुद्रगुप्त। अब हम लोग आगे समुद्रगुप्त के बाद उसका उत्तराधिकारी हुआ रामगुप्त। रामगुप्त कौन था? तो समुद्रगुप्त के बाद रामगुप्त सम्राट बना, लेकिन इसके राजा बनने में विभिन्न विभिन्न विद्वानों में मतभेद है। विभिन्न सभ्यों के साक्ष्यों के आधार पर पता चला कि समुद्रगुप्त के दो पुत्र थे, रामगुप्त तथा चंद्रगुप्त। रामगुप्त बड़ा होने के कारण पिता की मृत्यु के बाद गद्दी पर बैठा, लेकिन वह निर्बल व कायर था। वह शासकों द्वारा पराजित हुआ और अत्यंत अपमानजनक संधि कर अपनी पत्नी ध्रुव स्वामिनी को शकराज को भेंट में दे दिया था। लेकिन उसका छोटा भाई चंद्रगुप्त द्वितीय बड़ा ही वीर एवं स्वाभिमानी व्यक्ति था। वह छद्म वेश में ध्रुव स्वामिनी के वेश में शकराज के पास गया। फलतः रामगुप्त निंदनीय हो गया। तत्पश्चात चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपने बड़े भाई रामगुप्त की हत्या कर दी, उसकी पत्नी से विवाह कर लिया और गुप्त शासन का, गुप्त साम्राज्य का शासन करने लगा। तो ये था समुद्र, ये थे रामगुप्त। अब हम लोग पढ़ेंगे किसके बारे में? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में। चंद्रगुप्त द्वितीय यानी कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है, जिसका शासनकाल तीन सौ पचहत्तर से चार सौ बारह ईस्वी तक। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य गुप्त राजवंश का राजा था। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, जिसको संस्कृत में विक्रमादित्य या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है, वह भारत में महानतम एवं सर्वाधिक शक्तिशाली शासकों में एक था, यानी सम्राट था। उसका राज तीन सौ पचहत्तर से चार सौ चौदह, कहीं चार सौ बारह भी लिखा हुआ है, कहीं चार सौ चौदह भी लिखा हुआ है, अभी भी इसमें मतभेद है। तो हम लोग यहाँ पे जो है चार सौ चौदह को ही हम लोग लेंगे। तो तक चला था, जिसमें गुप्त राजवंश ने अपना शिखर प्राप्त किया। गुप्त राज साम्राज्य का वह समय भारत का स्वर्णिम युग भी कहा जाता है। चंद्रगुप्त द्वितीय महान अपने पूर्व राजा समुद्रगुप्त महान के पुत्र थे। उन्होंने आक्रामक विस्तार की नीति एवं लाभदायक परिग्रहण नीति का अनुसरण करते करके सफलता प्राप्त की। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने विक्रम संवत का प्रारंभ किया। विक्रमादित्य ने अपनी दूसरी राजधानी उज्जैनी को बनाया। चंद्रगुप्त ने विद्वानों को संरक्षण दिया एवं उसके दरबार में नवरत्न निवास किया करते थे, जिसमें कालिदास, वराहमिहिर, धन्वंतरी प्रमुख थे। उनके बहुत से पुत्र पौत्र थे, किंतु अपने अंतिम समय में उन्होंने चंद्रगुप्त को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया। चंद्रगुप्त द्वितीय एवं परवर्ती गुप्त सम्राट सम्राटों के अभिलेखों में यही ध्वनित होता है कि समुद्रगुप्त की मृत्यु के उपरांत चंद्रगुप्त द्वितीय ही गुप्त सम्राट हुए थे। ठीक है, हम लोग अब आगे बढ़ते हैं। कुमारगुप्त प्रथम। कुमारगुप्त प्रथम जो था प्राचीन भारत में तीसरी से पांचवी सदी तक शासन करने वाला गुप्त राजवंश का राजा था। कुमारगुप्त प्रथम चंद्रगुप्त द्वितीय की मृत्यु के बाद सन 415 में सत्तारूढ़ हुआ। अपने दादा समुद्रगुप्त की तरह उसने भी अश्वमेध यज्ञ के सिक्के जारी किए। कुमारगुप्त ने 40 वर्षों तक शासन किया। कुमारगुप्त प्रथम 415 से 455 ईस्वी तक शासन किया, जिसने चंद्रगुप्त द्वितीय के पश्चात 415 ईस्वी में उसका पुत्र कुमारगुप्त प्रथम सिंहासन पर बैठा। वह चंद्रगुप्त द्वितीय की पत्नी ध्रुव देवी से उत्पन्न सबसे बड़ा पुत्र था, जबकि गोविंद गुप्त उसका छोटा भाई था। यह कुमार गुप्त के बसाट वैशाली में राज्यपाल था। इसकी राजधानी पाटलिपुत्रा थी, जो वर्तमान समय में पटना के रूप में बिहार की राजधानी है। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमारगुप्त ने ही की थी। कुमारगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी हुआ स्कंदगुप्त हुआ। उस, उसे महेंद्र कुमार, श्री महेंद्र श्री महेंद्र सिंह, महेंद्र दिव्य आदि उपाधि धारण की। उसने आधिकारिक संख्या में मयूर आकृति की रजत मुद्राएँ प्रचलित की थी। उसी के शासनकाल में नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। ये थे कुमार गुप्त प्रथम। अब हम लोग आते आगे बढ़ते हैं और किसके बारे में जानकारी लेंगे। कुमार गुप्त प्रथम के शासनकाल की प्रमुख घटनाओं का जो विवरण है उसके बारे में हम लोग जानकारी लेंगे। वो क्या है कि पहला था क्या घटना, पुष्यमित्र शुंग से, पुष्यमित्र से युद्ध। तो भीतरी अभिलेख से यह ज्ञात होता है कि कुमार गुप्त के शासनकाल में अंतिम क्षण में शांति नहीं थी। इस काल में पुष्यमित्र ने गुप्त साम्राज्य पर आक्रमण किया। इस युद्ध का संचालन कुमार गुप्त के पुत्र स्कंदगुप्त ने किया। उसे, उसने पुष्यमित्र को युद्ध में परास्त किया। दक्षिणी विजय अभियान, कुछ इतिहास के द्वारा, के विद्वानों के द्वारा मतानुसार कुमार गुप्त ने समुद्रगुप्त के स्थान के समान दक्षिण भारत का विजय अभियान चलाया, लेकिन सतारा ज़िले के प्राप्त अभिलेखों से यह स्पष्ट नहीं हो पाता है। और आखिरी है अश्वमेध यज्ञ। सतारा ज़िले से प्राप्त तेरह सौ पंचानवे मुद्राओं व लेकरपुर से तेरह मुद्राओं के सहारे अश्वदेव अश्वमेध यज्ञ की करने की पुष्टि होती है। किसके द्वारा? तो कुमार गुप्त के द्वारा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। कुमार गुप्त के बाद जो स्कंदगुप्त था वही आखिरी और प्रभावी शासक था गुप्त साम्राज्य का। ऐसे तो शासक बहुत हुए थे, लेकिन स्कंदगुप्त जो था सबसे प्रभावी शासक था कुमार गुप्त के बाद। तो पुष्यमित्र के आक्रमण के समय ही गुप्त शासक कुमार गुप्त प्रथम ने की 455 ईस्वी में मृत्यु हो गई थी। उसकी मृत्यु के बाद उसका पुत्र स्कंदगुप्त सिंहासन पर बैठा। उसने सर्वप्रथम पुष्यमित्र को पराजित किया और उस पर विजय प्राप्त की। हालाँकि सैन्य अभियानों में वो पहले से ही शामिल था। मंदसौर शिलालेख से ज्ञात होता है कि स्कंदगुप्त की प्रारंभिक कठिनाइयों का फायदा उठाते हुए वाकाटक शासक नरेंद्र सेन ने मालवा पर अधिकार कर लिया था, परंतु स्कंदगुप्त ने वाकाटक शासक केंद्र नरेंद्र सेन को पराजित कर दिया था। स्कंदगुप्त ने 12 वर्ष तक शासन किया। स्कंदगुप्त ने विक्रमादित्य, क्रमादित्य आदि उपाधियाँ धारण की। कहोम अभिलेख से स्कंदगुप्त को सक्रोपन कहा गया है। श्वेत हुनों के नाम से पुकारे जाने वाले हुनों की एक शाखा ने हिंदू कुश पर्वत को पार करके फारस तथा भारतीय भारत की ओर रुख किया। उन्होंने पहले गांधार पर कब्जा कर लिया और फिर गुप्त साम्राज्य को चुनौती दी, पर स्कंदगुप्त ने उन्हें करारी शिकस्त दी और हुनों ने अगले पचास वर्षों तक और हुनों से अगले पचास वर्षों तक कहाँ भारत को दूर रखा। स्कंदगुप्त मौर्य काल में बनी सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार भी करवाया था स्कंदगुप्त ने। स्कंदगुप्त जो था राजवंश का आखिरी शक्तिशाली सम्राट था, जिसकी निधन कब हो गई थी? तो छह सौ सड़सठ ईस्वी पूर्व में हो गई थी। तो ये थे स्कंदगुप्त। अब जो हम लोग आगे पढ़ेंगे वह पढ़ेंगे कुछ कुछ जो, जो मतलब ऐसे ही राजा थे जिसका, जिसके बारे में ज़्यादा नहीं पढ़ा गया है, उसके बारे में पढ़ेंगे।
तो स्कंदगुप्त के बाद जो है बहुत सारे राजा हुए, लेकिन उस, उनके बारे में उनकी उन, उनका जो है उतना वैभव और ये नहीं था, मतलब शक्तिशाली वो नहीं थे। तो उसी उसी हिसाब से क्या हुआ, धीरे धीरे गुप्त साम्राज्य का पतन होने लगा। तो स्कंदगुप्त की जो मृत्यु थी सन चार सौ सड़सठ ईस्वी में हो गई। हालांकि गुप्त वंश का अस्तित्व इसके 100 साल के बाद तक रहा, लेकिन धीरे धीरे यह कमजोर होता चला गया। स्कंदगुप्त के बाद इस साम्राज्य में निम्नलिखित प्रमुख राजा हुए। तो कौन कौन से थे? पुरुगुप्त, कुमारगुप्त द्वितीय, बुद्धगुप्त, नरसिंहगुप्त बलादित्य, कुमारगुप्त तृतीय, दामोदर गुप्त, महासेन गुप्त, देवगुप्त, माधवगुप्त और विष्णुगुप्त। जो विष्णुगुप्त थे ये इस राजवंश के अंतिम शासक थे। गुप्त साम्राज्य का 550 ईस्वी में पतन हो गया। बुद्धगुप्त के उत्तराधिकारी अयोग्य निकले और हुनों के आक्रमण का सामना नहीं कर सके। तो ये था आज का हमारा टॉपिक दोस्तों। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताएं और ज़रूर लाइक और शेयर करें हमारे इस चैनल को और इस वीडियो को ज़रूर लाइक और शेयर करें यदि अच्छा लग रहा है। कमेंट के माध्यम से बताएंगे कुछ इम्प्रूवमेंट चाहिए तो वो भी हम लोग देंगे। और कल हम लोग जो है गुप्त साम्राज्य के बारे के आगे के बारे में पढ़ेंगे और गुप्त साम्राज्य के कुछ क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों इस पेंडेमिक सिचुएशन में मुझे लगता है कि आप लोग जो है अच्छे से अपने घर में होंगे, लॉकडाउन का पालन कर रहे होंगे, हमारे जो सरकार है उसका साथ, उनका साथ दें और अच्छे से अपने घर में रहें। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग सेफ रहें, अच्छे से रहें। धन्यवाद, जय हिंद।